Hello dosto, आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज इस कड़ी का लास्ट पार्ट बनने जा रहा है। दोस्तों, पहले वीडियो में आपको दिखाया पावर वाइंडिंग submersible starter की कैसे होती है, पावर वाइंडिंग दिखाई। उसके बाद वोल्टेज मीटर और इंडिकेटर कैसे अटैच होता है ये दिखाया। और तीसरे पार्ट में ये कंट्रोल स्विच कंट्रोल वायरिंग में कैसे अटैच होते हैं, डायरेक्ट वायरिंग में। और चौथा पार्ट आज देने जा रहा हूँ, उसमें बताऊंगा कि ये दोनों capacitor पचास एम एफ डी और अस्सी सौ ये कैसे अटैच करेंगे। ये दोस्तों एक एच पी के लिए ये starter यूज़ कर रहा हूँ। ये एक एच पी starter का आ, मोटर का starter है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो रनिंग capacitor है ये लगाना बहुत ही आसान। चलिए लगा के दिखाता हूँ। यहाँ पे लगा दिया दोस्तों, और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है आर और वाई बी, ये तीनों मोटर का तार है। इसमें बी का मतलब ब्लू वायर कॉमन वायर होता है, नीला तार इसको बोल जाते हैं। और वाई स्टार्टिंग वायर और running red wire running wire होता है। तो कॉमन वायर के साथ capacitor अटैच नहीं होना, आर और वाई के साथ अटैच करना है। तो आप ये जो पॉइंट है आर और ये जो वाई, आर और वाई, यहाँ पर ये capacitor अटैच होगा, पचास का capacitor. और दोस्तों अब बारी है स्टार्टिंग capacitor अस्सी सौ की। दोस्तों अब यहाँ पर आपको एक बात समझा दूं, चलो मुझे उम्मीद है मेरे सभी भाइयों को पता होगा, रनिंग capacitor मोटर के साथ रनिंग करता है। मोटर आपने दस मिनट चलाई, दस मिनट रनिंग करेगा, आधा घंटा चलाई, आधा घंटा रनिंग करेगा। तो इससे उल्टा इसको बोला जाता है स्टार्टिंग capacitor. ये देखिए यहाँ पे लिखा है मोटर स्टार्ट capacitor, ये ओनली मोटर को स्टार्ट करने के लिए। यहाँ पर एक बात गौर करने लायक है, अगर आपकी मोटर ऑयल फिल्ड है तो उसमें इसका जरूरत कभी भी नहीं पड़ेगा, कभी भी नहीं।
अगर वाटर फील्ड है, तभी इसका ज़रूरत है। वो भी सौ में से पचास केस होते हैं जहाँ पर इसका ज़रूरत पड़ता है, वरना वहाँ पर भी ज़रूरत नहीं पड़ता। ऑयल फील्ड तेल वाला मोटर, वाटर फील्ड पानी वाला मोटर। जिस जिस मोटर में पानी डाला जाता है वो पानी वाला मोटर होता है, और जिस मोटर में कंपनी बोलती है तेल वाला मोटर, तेल डाला गया है, आपने कुछ नहीं डालना है इसमें, उस मोटर में बैरिंग होता है और वाटर फील्ड में बुश होता है। इसीलिए ये वाटर फील्ड में इसका ज़रूरत होता है, बुशों को थोड़ा सा राउंड देने के लिए इसका ज़रूरत है। उसमें पानी होता है मोटर में, चिकनाहट नहीं होती है बुशों में बिल्कुल, इसलिए इसका ज़रूरत पड़ता है उसको घुमाने के लिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको पता चल गया होगा। तो चलिए इसका वायरिंग करते हैं। मेरे सभी भाइयों को ये कड़ी बहुत पसंद आई, बहुत कमेंट आ रहे हैं। तो इसके बाद दोस्तों जो सी वायरिंग होती है, capacitor वायरिंग, अब देखिए ये डी वायरिंग है, इसमें capacitor का कोई लेन देन नहीं है। capacitor अब हमने अगर ना भी लगाएं तो ये starter चल पड़ेगा, यहाँ से हरे से लाल से ये चल पड़ेगा। लेकिन सी वायरिंग में उल्टा होता है, इन दोनों capacitor भी कंट्रोल वायरिंग में काम करते हैं। अगर सी वायरिंग में आप एक भी capacitor निकाल दें तो सारा सर्किट बंद हो जाएगा। चलिए दोस्तों, ये एक तार स्टार्टिंग capacitor का एक तार और रनिंग का एक तार, ये दोनों वाई, यहाँ पे वाई वायर आना, यहाँ पे लगा देना। कुछ मित्र मेरे DOL starter पर वीडियो मांग रहे हैं। दोस्तों कुछ टाइम की कमी से प्रॉपर वीडियो मैं बना नहीं पाता हूँ, जैसा तैसा भी बन जाता है, आप स्वीकार करें। हाँ, कुछ भी चीज़ की ज़रूरत पड़े पूछने को, या कोई वीडियो का ज़रूरत पड़े आपको, तो मैं डाल दूंगा। तो अब बचा है दोनों का एक एक तार। यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है, ये दोनों तार इकट्ठा नहीं करना है, कभी भी नहीं करना है, वरना ये capacitor धुआं छोड़ जाएगा। स्टार्टिंग इसको लगी रहने देना, ओनली रनिंग, रनिंग का तार ही लगाना है वाई वायर पे। कहाँ पे? रेड, रेड वायर पर वाई पर लगा दिया। तो यहाँ से इसको ढीला करिए और लीजिए दोस्तों, रनिंग कैपेसिटर का फिटिंग हो चुका है। अब बात करते हैं स्टार्टिंग कैपेसिटर की। स्टार्टिंग कैपेसिटर के लिए ये यहाँ पर देखें, दो पॉइंट खाली है, इनमें कुछ भी नहीं लगा। तो अगर मोटर को आपका टाइट है, फंस गया है, इसमें स्टार्टिंग कैपेसिटर नहीं है पैनल में, तो आप स्टार्टिंग कैपेसिटर लेकर एग्जाम्पल के तौर पर ये मैंने एक स्टार्टिंग कैपेसिटर लिया और इसका दो तार है स्टार्टिंग कैपेसिटर का, तो मैंने यहाँ पर सीधे ही आर और वाई पर ज़रा टचिंग करा दिया ऐसे करके, तो मोटर चल पड़ेगा। अब आप यहाँ पे एक बात समझो, एक तार तो इसका यहाँ पर लग गया और दूसरा तार हमने ऐसे बस टचिंग कराना है, बस ऐसे। तो इसके लिए इस स्विच के थ्रू हमने वायरिंग करना होगा, क्यों जब इसको हम पुश करेंगे तो स्टार्टिंग काम करेगा और जब छोड़ देंगे काम बंद कर देगा। ये देखिए यहाँ पर हमने मोटा मोटा लिखवाया, तीन सेकंड से ज़्यादा ना दबाएं। इसका कैपेसिटी चार से पाँच सेकंड का है, वरना ये धुआं छोड़ जाएगा। तो इसलिए ये लिखा जाता है। आप भी सीख लो, कोई भी starter है आपके घर में कहीं पर भी है, ये आप अगर स्टार्टिंग कैपेसिटर लगा है तो आपने ये पाँच से चार पाँच सेकंड से ज़्यादा नहीं दबाना है, वरना कैपेसिटर का ब्लास्ट हो जाएगा। लीजिए भाई, अब एक तार तो इसका लग चुका है, अब दूसरा तार कहाँ पे लगाना है, यहाँ से। अगर आपको कोई दिक्कत हो तो आप आर वायर से तार उठाकर यहाँ पर लगा सकते हैं, और लेकिन उससे भी आसानी, उससे भी आसान हम काम कर दें। यहाँ से तार निकाला, ये लगा दिया। और अब देखें आर से यहाँ से तार निकला, आर का तार यहाँ से निकला और ये यहाँ पर इधर भी आ गया। ये जो फेस का हमने घुमाया है, ये फेस यहाँ से निकल के यहाँ पर जाना है। तो हम इसके साथ भी अटैच कर दें तो कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ से निकला फेस एमसीबी मीटर और कंटेक्टर और कंटेक्टर और ये आगे नीचे आ गया। तो अब यहाँ पर देखें दोस्तों, यहाँ से यहाँ पर फेस आ गया। तो यहाँ से यहाँ पर आ गया, जब पुश करेंगे तो आगे भी आ जाएगा, इधर भी आ जाएगा, इधर भी आ जाएगा, सब जगह पर फेस ही फेस आएगा। यहाँ पे कहीं पर भी न्यूट्रल नहीं आना है इन चारों पॉइंट पे। तो स्टार्टिंग capacitor हमने फेस के साथ अटैच देना है। तो ये तार आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं, यहाँ पर भी लगा सकते हैं और यहाँ पर भी लगा सकते हैं, कहीं पर भी लगा सकते हैं। तो मैं तो मुझे यहाँ पर आसान लगता है, मैं यहीं पर लगा दूंगा। इस बात की कोई दिक्कत नहीं, आप कहीं पर भी इस तार को लगा सकते हैं। ये झटका capacitor है, बस इसने एक झटका देना है और capacitor ने अपना काम कर जाना। और जब ये बटन आप छोड़ देंगे तो ये काम करना बंद कर देगा। लीजिए भाइयों, टोटल वायरिंग सारा कंप्लीट हो चुका है। एक बार दोबारा आपको रीड करवा दूं। ये हमने फेस उठाया पी से, शुरू तो हमने यहाँ से किया था, पी से फेस उठाया, एमसीबी, एमसीबी से मीटर, मीटर से दूसरी तरफ, और ये यहाँ पर गया, कंडक्टर पर आ गया, और ये आगे से निकल के और ये तार यहाँ पर आ गया, मोटर का आर वायर पे, आर पर आ गया, तीसरे पॉइंट पे आ गया। और फिर हमने न्यूट्रल उठाया, न्यूट्रल को ऐसे घुमाया, यहाँ पर न्यूट्रल आ गया, और ये आगे से निकलकर मोटर का ब्लू तार पाँच नंबर पॉइंट ब्लू तार पर बन गया। और उससे आगे हमने वोल्टेज मीटर का दो तार निकाला, ये बटन का सीरियस दिया, यहाँ पर इंडिकेटर पर लिखाया, लिखाया, तार लगाया, इंडिकेटर को एक सप्लाई यहीं फेस से दे दिया और दूसरा सप्लाई मोटर का ब्लू तार से दे दिया। ये भी कंप्लीट हो गया। अब कंडक्टर वायर की बात करते हैं। अब कंडक्टर के दो तार, एक तो न्यूट्रल को डायरेक्ट दे दिया, ये वाला न्यूट्रल एन वाला, और दूसरा तार हमने निकाला और यहाँ पर लगा दिया।
ये दोनों अटैच कर दिए, ये दोनों अटैच कर दिए। इसको हमने डायरेक्ट फेस दे दिया और इसको हमने कंटेक्टर के आगे से फेस दे दिया। ये भी हो गया। capacitor की बारी आई, वाई और आर के साथ capacitor लगा दिया रनिंग 50 का, और स्टार्टिंग का तार एक वाई के साथ लगा दिया और एक हरे बटन पर नीचे वाली साइड खाली पॉइंट पर लगा दिया और ये एक एक दूसरा पॉइंट ऊपर वाले पॉइंट से अटैच कर दिया। तो दोस्तों ये था वायरिंग। अब दोस्तों अगले वीडियो में वीडियो में मैं सारी डायरेक्ट वायरिंग खोल दूंगा और capacitor वायरिंग आपको करके दिखाऊंगा, शॉर्टेज सी सी वायरिंग आपको करके, करके दिखाऊंगा। और अगर ऐसे आपको और भी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करें, आपके कमेंट बहुत अच्छे आते हैं, बहुत बढ़िया लगते हैं। शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद।